Welcome to Marhaba life channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज जो मैं बताने वाला हूँ, बहुत ही संभल कर, बहुत ही होशियारी से आपको इस काम को करना चाहिए। आपका लड़का जो बच्चा है आपके साथ चल रहा है या आपकी गुड़िया जो साथ चल रही है, वो कभी भी किसी भी वक्त एक्सीडेंट हो सकता है आपकी छोटी सी एक गलती की वजह से। अब आप कहेंगे भाई क्या बात है, कौन सी गलती? देखिए, जब आप रास्ते में चल चलते हैं या चलती हैं अपने बच्चों के साथ लेके, तो जिस साइड से जो रास्ता मतलब आने जाने का लोगों का गाड़ी साइकिल होता है, उस साइड में अपने बच्चों को साथ लेकर ना चलाएं। मतलब कई बार आपने देखा होगा कि माँ तो खुद या बाप खुद इधर होते हैं इस साइड में, जिधर गाड़ी वगैरह नहीं आती, बच्चों को इधर बीच में रखते हैं गाड़ी साइकिल के रास्ते में। ये वाला खतरा बहुत ख़तरनाक है ये रास्ता। मिसाल के तौर पे कभी बच्चा हाथ से छूट जाए और वो अपना रास्ता भटक के थोड़ा सा बीच में आ जाए तो क्या होगा? या फिर हाथ में पकड़े हुए बच्चे चल रहे हैं, पीछे से पीछे से आए गाड़ी और ठोक के चला गया, एक्सीडेंट कर दिया, तो गलती आपकी है। कैसे? आप अपने बच्चों को रोड की साइड में चलाए क्यों? अपने साइड में इधर चलाते, समझ गए ना? आप आए दिन इस चीज़ को आप देखते होंगे मगर इस पर अमल नहीं करते, तभी तो एक्सीडेंट का होने खतरा रहता है। और दूसरी बात क्या है, जब आप रास्ता में चलाएँ, जैसे दो दो तीन औरतें हैं या दो तीन चार लड़के लड़के मर्द हैं, तो एक लाइन से चलते हैं, हाथ बांध किस तरीके से पूरा रोड बिल्कुल बंद कर देते हैं। या दो चल रहे हैं तो दोनों वो ऐसे चलते हैं, बल्कि चलना कैसे चाहिए रास्ते में, एक आगे एक पीछे, इस तरीके से, ताकि पीछे वाले के भी और आने वाले आने जाने वालों के लिए भी रास्ता छोड़ दें। और अगर यही मोटरसाइकिल से बाइक से चल रहे हैं तो भी यही लागू होता है। क्या कि आप एक साथ यानी हाथ पकड़ के एक साथ दो तीन चार गाड़ियाँ एक साथ ना चलाएं, पूरी रोड को बंद करके ना जाएं, बल्कि एक आगे एक पीछे। इस तरह ये है शरीफ़ों का रास्ता, शरीफ़ों वाला इंसान, इंसानियत वाला रास्ता कि आने जाने वालों को भी कोई तकलीफ़ ना पहुँचे। सेम इसी तरीके से और है, जैसे सरकार ने पार्क बनाए, पार्कों में अपना पार्टी सार्टी करो, जो कुछ पार्क का जो चार्जेस वगैरह होता है हल्का फुल्का दो, तभी उनका भी खर्चा पानी चले, वहाँ से भी साफ़ सुथरा होती रहे, देख रेख होती रहे। और अपने जो बर्थडे मनाते हैं, शादी ब्याह जो भी करते हैं, पार्क में करें। ऐसा क्यों? क्योंकि जब ये आप रोडों पे करेंगे, कहीं कहीं देखा गया है बिल्कुल मेन रोड पे पूरा बंद कर देता है, जिसकी जिसकी पकड़ ज़्यादा होती है ना गवर्नमेंट में या गुंडागर्दी में, वो ज़्यादा ही बड़ी रोड को बंद करता है और उसके ख़िलाफ़ प्रशासन पुलिस कुछ बोलते भी नहीं है। हालांकि उनको भी पता है नियम के ख़िलाफ़ है, फिर भी करते हैं। कई कई जगह ये देखा है कि बीच रास्ते में बाइक यूँ खड़ा करेंगे और बातें करेंगे, टेढ़े मेढ़े यूँ खड़े होंगे दिखा के, बाल ऊँची नीची, मतलब देखो मेरे जैसा कोई नहीं। अरे ये तो बिल्कुल बेवकूफ़ी ना समझी की बात है, तो मैं समझदार कोई इंसान कहेगा ही नहीं। जैसे बाइक चलाते हैं बहुत सारे लोग, इतनी तेज़ हॉर्न करते हुए भागते दौड़ते हैं, ये सब कौन होते हैं? ये सब पॉकेट मार होते हैं, सारे चोर होते हैं, चोरों का गिरोह होते हैं।
कि जैसे एक फ़ोन आया, चल भाई यहाँ लफड़ा हो गया, भागते चले जाते हैं, खूब धौं धना धना धन आवाज़ करते हुए इस तरीके से। इनकी लाइफ बहुत ही छोटी होती है, कभी भी आपस में कोई मार देता है इनको, चाकू मार देगा, गोली मार देगा, है ना, इनकी लाइफ कम होती है। तो हर एक के माँ बाप को चाहिए कि अपने बेटों को ऐसे संगत में ना भेजें और हम सबको ये सोचना चाहिए कि दूसरों को कोई तकलीफ़ ना पहुँचे। इस इस तरीके से पार्टी सार्टी मनाएँ पार्कों में और रास्ता जब चलाएँ मोटरसाइकिल से तो लाइन से ना चलाएँ, मतलब एक साथ दो तीन चार लगा के पीछे वाले आने का बिल्कुल रास्ता ही बंद कर देते हैं, बल्कि ऐसा चलाएँ जो एक आगे दूसरा पीछे, इस तरीके से आगे पीछे। पैदल चलाएँ तो भी ऐसे ही चलाएँ, चाहे औरत हो चाहे मर्द हो चाहे लड़के हो चाहे लड़कियाँ हो, सभी के लिए मशवरा है। और साथ में बच्चे अगर साथ में हो तो बच्चों को रोड के साइड बिल्कुल ना चलाएँ, अपने इधर साइड में चलाएँ, साइड में, ताकि गाड़ी आने जाने वाले में ठोकर ना लगे। अभी कुछ दिन पहले एक मैंने देखा रास्ते में चलते हुए एक बच्चे को हाथ में इतनी तेज़ लगी, हाँ, और उसके बाद वो बाइक वाला चल दिया, रुका भी नहीं, बहुत तेज़ लगी हाथ। क्यों? उस औरत ने उस बच्चे का हाथ तो पकड़ रखी थी, उस औरत ने उस बच्चे की हाथ तो पकड़ रखी थी, मगर क्या किया था, वो ढीले छोड़ रखी थी, तो बच्चे थोड़ी सी उधर चले गए, मतलब रोड की तरफ। बाइक आया उधर से दो एक साथ, बस लगा उसको हैंडल का, गिर गई बच्ची वहीं पे। तो मैंने उसे बोला कि आपको मालूम नहीं कि बच्चों को इस साइड में पकड़ के चलाना चाहिए। तो यार सॉरी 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 करने से अब क्या होगा, पहले ही आपको सोचना चाहिए। तो इसलिए आपका बच्चा एक्सीडेंट ना हो हो इसलिए आप इस तरीके को अपनाइए, बहुत बेहतरीन रास्ता यही है। Thank you, शुक्रिया पूरी वीडियो सुनने के लिए। चैनल में पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। क्यों? क्योंकि आपको अच्छी अच्छी नई नई जानकारी मिलती है हेल्थ वेल्थ की और दीन इस्लाम की भी, है ना, अच्छी बातों की भी, अच्छे आदर सम्मान की, यानी जो इंसानियत के लिए, भारत के लिए, पूरे वर्ल्ड के लिए जो अच्छी बातें होती है वो मैं समझाता हूँ, ताकि उस पर अमल करें और फिर सुने, अमल करें और दूसरों में शेयर भी करें। और अगर आप गरीब हैं, बिजनेस करना चाहती हैं बगैर पैसों के, फ्री में बिजनेस करना चाहते हैं, तो नीचे कमेंट ज़रूर कीजिए। और साथ में अगर आप इंग्लिश दवाइयाँ खाकर थक चुके हैं, परेशान हो गए हैं, तो मैं कुछ आयुर्वेदिक बताऊंगा जिसको आप खाएंगे, उसी दवाइयाँ इलाज कराने के साथ साथ अगर आप खाएंगे तो आपकी वो दवाइयाँ का जो डोज हर महीने हर साल जो बढ़ रहे हैं ना, वो बढ़ना बंद हो जाएंगे, धीरे बल्कि कम होने शुरू होंगे, कम होते होते कम होते होते बिल्कुल एक दिन ना के बराबर हो जाएंगे, ख़त्म हो जाएंगे। ऐसी ऐसी आयुर्वेदिक दवाइयाँ आ गई हैं, हिंदुस्तान में हैं, उपलब्ध हैं, आप खा के देखिए, क्योंकि मैंने भी ट्राई किया, औरों को भी ट्राई करवाया, इसके सफल हुए। Thank you, शुक्रिया।